विल करवाऊं, RELINQUISHMENT DEED करवाऊं, GIFT DEED करवाऊं या sale deed कराऊं, ये सारी टर्म्स आपके सामने आ जाती हैं जब भी किसी प्रॉपर्टी के transfer की बात आती है। तो देखिए, प्रॉपर्टी को transfer करने के सारे तरीके होते हैं। इस तरह की डीड्स को क्रिएट करा करके आप प्रॉपर्टी को transfer कर सकते हैं। और कई बार ऐसा देखने में आता है कि पर्सन कुछ पैसों को बचाने के लिए या लीगल नॉलेज को कम होने के कारण गलत तरीके की डीड करा लेते हैं और फ्यूचर में उसको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि किस किस तरह की डीड होती है और आपको किस सिचुएशन में कौन सी डीड करवानी चाहिए। तो देखिए, जब भी हम इस तरह की डीड्स की बात करते हैं, किसी प्रॉपर्टी के transfer की बात करते हैं, तो वहां पर तीन कानून लागू होते हैं। Number one, transfer of property act, number two, registration act and number three, stamp duty act. अगर हम इन तीनों कानूनों के प्रावधान को देखेंगे तो हमें पता लगेगा कि किस सिचुएशन में किस तरह का टाइटल डॉक्यूमेंट हमें कराना चाहिए। तो आज एक एक करके हम इन सारे टाइटल डॉक्यूमेंट्स पे बात करते हैं। सबसे पहले हम विल की बात करते हैं। तो विल एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जहां पर पर्सन अपने मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी किसको transfer होगी ये उस डॉक्यूमेंट के अंदर बताता है। अब विल एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको एन नंबर ऑफ टाइम बनाया जा सकता है और विल हमेशा लास्ट will ही लागू होती है। इसका मतलब क्या है कि एक पर्सन ने अगर कोई विल बना दी है और बाद में उसको लगता है कि मुझे यार इस विल के अंदर जो लिखा गया था उसको चेंज करना है, तो किसी भी टाइम अपनी नई विल बना करके उसको चेंज कर सकता है। हमेशा जो लास्ट will होती है किसी पर्सन की, उसके मरने से पहले जो उसने लास्ट will लिखी होती है उसी को उसकी जेन्युइन will माना जाता है। जैसे ही वो अपनी लास्ट will लिखता है उससे पहले की लिखी गई सारी विल खत्म हो जाती है। तो अब हम बात करते हैं कि क्या विल को रजिस्टर्ड कराना जरूरी है। देखिए, as per registration act will को रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आप विल को रजिस्टर्ड कराते हैं और वहां पर दो विटनेस को रखते हैं तो ऐसी विल को बाद में प्रूव करने में आसानी होती है, जिससे बहुत सारे डिस्प्यूट फ्यूचर में खत्म हो जाते हैं। तो विल को रजिस्टर्ड कराने की तो जरूरत नहीं है, लेकिन आप विल के अंदर दो विटनेस हमेशा ऐसे रखिएगा जो फ्यूचर में जरूरत पड़ने पर उस विल को प्रॉपर तरीके से एग्जीक्यूट करा सकते हैं। अब हम दूसरे डॉक्यूमेंट की बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं RELINQUISHMENT DEED। ये भी एक तरीका है किसी प्रॉपर्टी के राइट्स को transfer करने का। अब ये RELINQUISHMENT DEED एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस में ही की जा सकती है। वो क्या होते हैं? अगर कोई पर्सन बिना विल लिखे या प्रॉपर्टी को बिना transfer किए एक्सपायर हो जाता है तो उसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो उसके लीगल हायर्स के बीच में बराबर हिस्सों में चली जाती है। अब उन लीगल हायर्स में से एक लीगल हायर अपना हिस्सा अगर किसी दूसरे लीगल हायर को देना चाहता है तो ऐसी कंडीशन में वो RELINQUISHMENT DEED करके अपना शेयर दूसरे लीगल हायर को transfer कर सकता है। अब आप कहेंगे सर ये तो बात ही नहीं समझ में आई आपकी, मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। मान लीजिए एक रामलाल नाम का व्यक्ति है और उसकी 200 गज की प्रॉपर्टी है, उसकी पत्नी और तीन बच्चे हैं। रामलाल बिना कोई विल लिखे या बिना किसी तरीके का transfer करे प्रॉपर्टी का एक्सपायर हो जाता है और बाद में उसकी प्रॉपर्टी जो 200 गज की प्रॉपर्टी थी वो उसके चार तीनों बच्चों और उसकी पत्नी के नाम बराबर हिस्सों में चली जाती है। अब उसके तीनों बच्चे चाहते हैं कि हम अपनी पूरे, अपना पूरा हिस्सा जो है वो अपनी माँ के नाम transfer कर दें। तो तीनों लीगल हायर जो तीनों उसके बच्चे हैं वो अपनी मदर के नाम RELINQUISHMENT DEED करा करके अपने हिस्से को मदर को दे सकते हैं। इसी तरीके से कोई भी एक ब्रदर अपने हिस्से को भी दूसरे ब्रदर को RELINQUISHMENT DEED करा करके अपना हिस्सा दे सकता है। तो ये जो डॉक्यूमेंट होता है इसको हम RELINQUISHMENT DEED कहते हैं। As per registration act relinquishment deed को रजिस्ट्रार कोर्ट के यहाँ रजिस्टर्ड होना बहुत ही जरूरी होता है। तो RELINQUISHMENT DEED मैंने आपको बता दिया एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको रजिस्टर्ड कराना जरूरी है, लेकिन यहाँ पर जो stamp duty होती है वो बहुत ही नॉमिनल होती है, जिसको आप पे करके अपना हिस्सा अपने किसी लीगल हायर्स को दे सकते हैं। तो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है जिसके थ्रू आप प्रॉपर्टी को transfer कर सकते हैं वो है GIFT DEED. GIFT DEED एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कोई भी पर्सन अपने जीवित रहते हुए अपने ब्लड रिलेशन में अपनी प्रॉपर्टी को transfer कर सकता है। GIFT DEED कराने का कुछ फायदे होते हैं। वो क्या फायदे हैं कि आपको GIFT DEED कराने के लिए किसी भी तरह का कंसीडरेशन अमाउंट को लेना या देना नहीं होता। लेकिन GIFT DEED मैंने बोला कि ब्लड रिलेशन में ही transfer हो सकती है। जैसे अभी रिसेंट में आपने सुना होगा कि अमिताभ बच्चन ने अपनी लड़की को अपनी एक प्रॉपर्टी transfer करी थ्रू GIFT DEED. और अभी कुछ दिनों पहले मीडिया में बड़ा ही फेमस रहा एक मामला था जो GIFT DEED का ही था, जिसमें रेमंड्स के जो मालिक थे पहले सिंघानिया, उन्होंने अपने बेटे को अपनी सारी प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी थी और बाद में उसके बेटे ने ही अपने बाप को घर से बाहर निकाल दिया था। तो GIFT DEED एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जहां पर आप अपने जीवित रहते अपनी प्रॉपर्टी को अपने ब्लड रिलेशन के किसी पर्सन को दे देते हैं। तो जनरली जितनी भी बातें करते हैं कि हम विल कराएं या GIFT DEED कराएं, तो जनरली यही बोला जाता है कि बुजुर्गों के लिए कि उनको GIFT DEED नहीं करानी चाहिए, उनको विल कराना चाहिए, क्योंकि उनके जीवित रहते जब वो अपने राइट transfer कर जाते हैं तो उनके फ्यूचर में कॉन्सिक्वेंसेस कई बार गलत सामने आ जाते हैं। अब GIFT DEED की और sale deed की जब हम बात करते हैं तो उसमें थोड़ा सा ही डिफरेंस रह जाता है। GIFT DEED के अंदर मैंने बताया कि कंसीडरेशन अमाउंट पे करने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन GIFT DEED रजिस्टर्ड करानी बहुत ही जरूरी होती है और इसके अंदर जो stamp duty होती है वो लगभग sale deed के बराबर लगती है। अब जो लास्ट एंड फाइनल जो डॉक्यूमेंट है जो टाइटल transfer करने के लिए डिस्कस करते हैं वो है sale deed. अगर मुझसे पूछते हैं कि किसी भी प्रॉपर्टी को transfer करने के लिए बेस्ट डॉक्यूमेंट क्या है, तो मैं हमेशा बोलता हूँ sale deed is the best document to transfer the property. ऐसा क्यों है? क्योंकि sale deed एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जहां पर आप प्रॉपर्टी को transfer करते हुए उसका कंसीडरेशन अमाउंट एक्सेप्ट करते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि कोई भी पर्सन अपनी प्रॉपर्टी को किसी भी पर्सन को, चाहे वो उसके ब्लड रिलेशन में आता है या नहीं आता, उसके परिवार का है या नहीं है, बाहर के आदमी को भी अपनी प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी के बदले में पैसा लेकर के transfer कर सकता है। तो जनरली sale deed की जब हम बात करते हैं तो sale deed को रजिस्टर्ड होना बहुत ही जरूरी होता है। अभी कई बार ऐसा देखने में आया कि लोग जीपीए पे अपनी प्रॉपर्टी को transfer कर देते हैं। ऐसी जितनी भी जीपीए होती है वो वैलिड नहीं होती है। आपको sale deed को रजिस्ट्रार कोर्ट के सामने ही जाकर के करवाना चाहिए और इस तरह की sale deed के अंदर stamp duty पे करनी होती है।
sale deed को बेस्ट डॉक्यूमेंट इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ पर कंसीडरेशन अमाउंट आ जाता है और इस तरह की sale deed को रिवोक करना भी बहुत ही मुश्किल होता है। कुछ केसेस के अंदर आप इस तरह की sale deed को रिवोक करवा सकते हैं। वो कौन से केसेस होते हैं? जैसे अगर कोई sale deed आपको फ्रॉड में लेकर के करवाई गई हो या फिर इन्फ्लुएंस में लेकर के कराई गई हो, थ्रेट में लेकर के करवाई गई हो, तो ऐसी sale deed को कैंसिल कराने के लिए आप कोर्ट में केस दायर कर सकते हैं। वहां पर आपको प्रूव करना पड़ेगा कि जो sale deed हुई थी ये फ्रॉड तरीके से कराई गई थी। लेकिन जनरली एक बार कंसिडरेशन अमाउंट लेने के बाद sale deed को रिवोक नहीं किया जा सकता है। तो आज मैंने आपको इस वीडियो में सभी वो तरीके बताए हैं जिससे आप अपने प्रॉपर्टी के टाइटल डॉक्यूमेंट को ट्रांसफर कर सकते हैं। आने वाले समय में मैं आपको और भी लीगल इन्फॉर्मेशन से अवगत कराता रहूंगा। I am advocate Yogesh Aggarwal. I make your legal decisions easy. Be aware, be safe.